वेलकम फ्रेंड्स, ये आपका सेकेंड पार्ट है वॉइस का, जिसमें कि हम पास्ट इन पास्ट टेंस के सारे जो आपके उसके जो चार पार्ट्स होते हैं उन सबके कैसे वॉइस में उसका परिवर्तन करते हैं उसके बारे में हम लोग इसमें आपको हम पढ़ाने वाले हैं। सो, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे इस चैनल को Gautam sharma, और शेयर जरूर करें बिकॉज ताकि आपके इस लॉकडाउन में आपके दोस्त भी इस, इसमें पढ़ाई कर सकें। सो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए बाबू, आज हम लोग पास्ट टेंस में पढ़ने वाले हैं। पास्ट टेंस में यह पढ़ने वाले हैं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस को आखिरकार वॉइस में बदलते कैसे हैं और स्ट्रक्चर क्या है उसका। स्ट्रक्चर बाबू, स्ट्रक्चर ये आपका कभी कोई भी बुक में नहीं मिलेगा, जो कि स्ट्रक्चर बहुत सही है। स्ट्रक्चर से आपका क्या होगा, आपको बनाने में आसानी होगा। सबसे पहला स्ट्रक्चर आप देख लीजिए ये कि पैसिव फॉर्म में कि object change into subject, object change into subject, was were, उसके बाद ठीक है, फिर वी थ्री प्लस बाई, उसके बाद सब्जेक्ट चेंज इनटू ऑब्जेक्ट। आप बाई के बाद आपको अगर देखे, अगर कोई अगर समवन हो गया, पीपुल हो गया, दे हो गया, कोई मतलब कि अगर ढेर सारा लोगों के बारे में बताया जा रहा है या कुछ ऐसे फिक्स्ड चीज़ है, तो उसके हम लोग बाई के आगे उसके बाद नहीं लिखते हैं जनरली। देखिए I ate a mango example में, तो a mango was eaten by me, a mango object को हम लोग सब्जेक्ट बना दिए, वाज वेयर सब्जेक्ट ये यूज कर लिए, भी थ्री हो गया ईटन आपका एट का, फिर बाई, फिर हो गया सब्जेक्ट चेंज इनटू ऑब्जेक्ट, तो आपका आई का हो जाता है ऑब्जेक्ट में जब चेंज होगा तो फिर आई का हो जाएगा आपका me. Someone stole my pen, my pen was stolen, my pen was stolen. ये नहीं ना पता है किसने चुराया, अगर राम के द्वारा अगर चुराया होता तो फिर तो पता होता कि राम ने चुराया है, तब तो फिर हम बाइक आगे लगा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं था। बट पता नहीं है किसने चुराया। Someone has stole my, stole my pen, someone stole my pen, तो इसका हो जाएगा my pen was only stolen. By someone अगर आप लिखते हैं तो गलत नहीं है फिर, पर ये लिखना कोई जरूरी नहीं है आपका। फिर तीसरा नंबर है आपका he wrote the letter beautifully, he wrote the letter beautifully, तो इसमें हो जाएगा the letter was beautifully written. ये आपका बीच में ब्यूटीफुली क्यों आया, इसका सबसे बड़ा रीजन है बाबू, जब एडवर्ब ऑफ मैनर का हम उपयोग करते हैं, जब कोई भी आपका एडवर्ब ऑफ मैनर वहां पर आ जाएगा वाक्य के बीच में, वाक्य की जो कि खूबसूरती को बढ़ा, बढ़ाता है, वाक्य के, वाक्य के ऊपर उस शब्द के ऊपर ज्यादा जोड़ देता है, तो फिर हम लोग उसको भी थ्री से पहले लिखते हैं। भी थ्री से हम लोग अगर एडवर्ब ऑफ मैनर आ जाएगा, जो कि आपका जो वर्ब है उसको ऊपर ज्यादातर दबाव दे रहा है, उसके ऊपर ज्यादा तवज्जो दे रहा है, उसके ऊपर ज्यादातर उसकी खूबसूरती को या उसके बारे में ज्यादा बता रहा है, तो उसको हम लोग, हम लोगों को भी थ्री से पहले लिखना होगा।
उसको मतलब कि हम लोग वाज के बाद लिख देंगे, वो the letter was beautifully written हो जाएगा। हर में साथ, हर के साथ ऐसा कुछ नहीं होगा, ओनली एडवर्ब ऑफ मैनर के साथ इसका हम लोग उपयोग करेंगे। फिर दूसरा नंबर है आपका past continuous tense. Past continuous tense का है स्ट्रक्चर ऑफ पैसिव फॉर्म। और स्ट्रक्चर क्या है इसका, object change into subject, was were, और इसमें कंटिन्यूअस है इस वजह से क्योंकि आईएनजी को तो छोड़ा नहीं सकते, तो इसके जगह पर हम लोग यहाँ पर बीइंग लिखते हैं, being plus V three plus by plus subject change into object. Example देखते हैं, ही वाज टीचिंग मी, तो अब मी का हो जाएगा I was, उसके बाद बीइंग, टाउट, टीचिंग का भी थ्री होता है taught, taught by him. Doctor was examining the patient, the patient were being examined. यहाँ बाबू हम लोग the doctor, by the doctor इस वजह से नहीं लिखे, the patient आपका हो गया वेयर बीइंग एग्जामिन्ड, इस वजह से बाय दी डॉक्टर अगर लिखे तो गलत नहीं है, पर बाय दी डॉक्टर इस वजह से नहीं लिखे अगर, अगर आपका, क्योंकि क्या है पेशेंट को डॉक्टर ही चेक करेगा ना, सिंपल सी बात है, पेशेंट को डॉक्टर ही चेक करेगा पेशेंट को, तो इसी वजह से कोई लिखना जरूरी नहीं है, लोग ऐसे भी समझ सकते हैं। हम्म, देखिए बाबू, अभी हम लोग देखने वाले हैं पास्ट परफेक्ट टेंस के बारे में। पास्ट परफेक्ट टेंस का क्या स्ट्रक्चर है आपका और उसको पैसिव फॉर्म में बदलने के लिए क्या क्या उसके प्रति नियम है। तो सबसे पहला वही ऑब्जेक्ट चेंज इनटू सब्जेक्ट, और इसमें हम लोग लगाते हैं हैड बीन। ध्यान रखिएगा बाबू, पास्ट परफेक्ट टेंस में हम लोग लगाते हैं हैड बीन। हैड बीन, कोई हैज हैव का टेंशन नहीं, ओनली हैड बीन, सीधा सीधी आंख मूंद के कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई टेंशन नहीं है इसमें, ये बहुत आसान है। Had been plus V three plus by plus subject change into object, subject change into object. इसका एग्जाम्पल देखते हैं। I had written the letter, the letter had been written by me, आसान है। फिर अगला है आपका somebody had stolen my umbrella, इसमें तो आपका we three भी दिया हुआ होता है, वही we three लिखना होता है। इस पे हो जाएगा my umbrella had been stolen. फिर आपका है four number past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense का है कि structure for passive form. Generally past perfect continuous tense का ना बाबू, या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का बोल ले आप, या future perfect perfect continuous tense का बोल ले, इसका जनरली ना बनता नहीं है बस। बट हाँ, ऐसा नहीं है कि दिया हुआ हो तो बनेगा नहीं, बनता है। इसका ये कुछ है जैसे और स्ट्रक्चर इसका हो जाएगा आपका object change into subject plus had been being plus V three, had been being plus V three, had been being, ध्यान रहना यही। और आपका है the police had been following him for years, तो इसका क्या हो जाएगा, हिम का ही had been being followed for years, क्योंकि आपका पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो या फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो या फिर फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हाँ। तो उसमें क्या होगा, आपको लास्ट में एक टाइम दिया हुआ होता है तो वही टाइम को आपको इसमें लिखना होता है। सो like और सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे चैनल को। सो आपका ये आपका वॉइस पार्ट टू आपका खत्म होता है। फिर आपको हम नेक्स्ट पार्ट में बताने वाले फ्यूचर पार्ट फ्यूचर टेंस के बारे में फ्यूचर टेंस के वॉइस कैसे बदलते हैं। और उसके बाद कुछ हम लोग प्रॉब्लम देखेंगे तीनों को, जो कि हार्ड हार्ड जो कि जो इसमें कि आप सभी को समस्याएँ हो सकती है। सो thank you like और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.